आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है the number of S S bonds in sulphur trioxide trimer is how many. तो इसका जो हमारा कंपाउंड का फॉर्मूला होता है वो हमारा एस थ्री ओ नाइन होता है। तो अब इस क्वेश्चन में हम देख सकते हैं कि हमारा एस थ्री ओ नाइन का जो स्ट्रक्चर होता है वो हमारा कुछ इस हिसाब से होता है। यहाँ पे हमारे सल्फर जो होता है वो हमारे दो ऑक्सीजन एटम के साथ डबल बॉन्डेड होता है और ये हमारे दो ऑक्सीजन एटम्स के साथ जो है सिंगल बॉन्डेड होता है। और जो हमारा सल्फर होता है इसका हमारा हाईएस्ट वैलेंसी जो प्लस सिक्स का होता है वो यहाँ पे फुलफिल्ड है। इसका मतलब हमारा सल्फर यहाँ पे और ज़्यादा बॉन्ड्स नहीं बना सकता। तो अब इस क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि हमारा जो number of sulphur sulphur bond है इसमें कितना होगा। तो हम देख सकते हैं कि हमारे डायग्राम में कि हमारा सल्फर जो है वो एक दूसरे सल्फर के साथ बॉन्ड नहीं बना रखा है। इसकी जगह जो हमारा सल्फर है वो हमारे दूसरे सल्फर के साथ जो है एक ऑक्सीजन एटम के थ्रू लिंक्ड है। तो यहाँ पे जो हमारे सल्फर सल्फर बॉन्ड होंगे वो हमारे ज़ीरो होंगे। तो ऑप्शन नंबर फोर जो होगा वो हमारा करेक्ट आंसर होगा इस क्वेश्चन का।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।